Hello friends, good morning to all. This is our YouTube channel तैयारी beginners की। आज है 28 APRIL 2020। Important current affairs with static GK हम discuss करेंगे। सेशन हमारा पर डे की तरह रहेगा, one liner न्यूज़ेस रहेंगे। न्यूज़ेस से संबंधित जो भी न्यूज़ेस स्टैटिक पोर्शन या जीएस का पोर्शन कवर हो रहा होगा उसे भी हम बताएंगे और डिटेल करंट न्यूज़ में discuss करेंगे। ओके, स्टेट आ रहा होगा तो स्टेट को discuss करेंगे, जो स्टैटिक पोर्शन होंगे, जो फैक्ट होंगे, सब आपको discuss कर लिए जाएंगे। तो आप लोग video पूरा वॉच कीजिएगा, subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखते हैं फर्स्ट न्यूज़ क्या रहेगी। विश्व प्रतिरक्षण सप्ताह कब से कब तक मनाया गया है? तो 24 APRIL से 30 APRIL तक विश्व प्रतिरक्षण सप्ताह के रूप में मनाया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मरण दिवस कब मनाया गया है? तो 26 APRIL को अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मरण दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 APRIL 2020 को किस देश और अमेरिकी देश के सैनिकों के बीच ऐतिहासिक बैठक की 75वीं वर्षगांठ को चिन्हित किया जिन्होंने एल्बे नदी पर हाथ मिलाया है? अब क्वेश्चन ऐसे बन रहा है कि 25 APRIL वाले दिन को किन देश, किस देश के यहाँ सैनिक लिखा हुआ नहीं है, तो ये देख लीजिएगा। किस देश के सैनिक और अमेरिकी देश के सैनिक के बीच एक ऐतिहासिक बैठक की 75वीं वर्षगांठ मनाई गई है जिन्होंने एल्बे नदी जो है उस पर हाथ मिलाया। तो, तो सोवियत के जो सोवियत सैनिक थे, जो अमेरिकी सैनिक थे, इनके बीच ये वर्षगांठ मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, New York festival TV and film awards 2020 में भारत से विजेता कौन है जिन्होंने current affairs श्रेणी में कहानी पुरस्कार जीता है? तो वो है अ बिग लिटिल मर्डर शीर्षक की कहानीकार फिल्म्स। ओके, तो ये नाम आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक आर्थिक विकास के लिए उत्कृष्ट योगदान, बाल सुलभ प्रथाओं को अपनाना और ग्राम पंचायत विकास योजनाओं को तैयार करने के लिए पंचायती राज मंत्रालय द्वारा दिए गए तीन राष्ट्रीय पुरस्कारों का विजेता राज्य कौन सा है? तो वो है जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित राज्य। अब जम्मू और कश्मीर के बारे में बहुत सारी जानकारी है क्योंकि केंद्र शासित राज्य अभी बना है 31 अक्टूबर 2019 को, 2019 को। अब इसके लिए क्या क्या क्वेश्चन है अगर पूछ लीजिए, जो जम्मू कश्मीर स्पेशल एक स्टेट हुआ करता था आर्टिकल 370 के तहत, तो इन्हें एक विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था, तो तब इसका गठन हुआ था 26 अक्टूबर 1947 को। प्राचीन में अगर पूछ ले जाए तो कश्मीर नाम किस कैसे पड़ा है, तो ऐसा माना जाता है जो महर्षि कश्यप जी थे उनके नाम पर कश्मीर नाम पड़ा था। ठीक है, और जम्मू कश्मीर की राजधानी अगर पूछें तो जम्मू जो है शीत ऋतु ऋतु में आती है, विंटर्स में जम्मू होती है और समर्स में श्रीनगर इसकी राजधानी हो जाती है। 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को प्रस्तुत किया गया, जिसके तहत जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख को दो केंद्र शासित प्रदेशों में घोषित मतलब प्रदेशों में बांट दिया गया या दो प्रदेश घोषित कर दिए गए, ऐसे बोल सकते हैं। फिर क्या हुआ था कि 9 अगस्त 2019 को ये विधेयक राष्ट्रपति के स्वीकृति के पश्चात अधिनियम भी बन गया। फिर पूर्णतः रूप से कब बना? 31 अक्टूबर 2019 को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर यह अधिनियम अंतिम रूप से लागू हो गया था और इस तिथि को भारत का अट्ठाईसवां राज्य और 28 राज्य हो गए और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए। पहले कितने राज्य हुआ करते थे? 29 राज्य हुआ करते थे और उनतीसवां राज्य था, इससे भी क्वेश्चन बनता है, उनतीसवां राज्य था तेलंगाना, जिसका गठन दो हज़ार दो हज़ार दो हज़ार चौदह में दो जून को हुआ था। ठीक है, अब जम्मू कश्मीर से जो महत्वपूर्ण तथ्य है वो देख लीजिए। राज्य के रूप में जम्मू कश्मीर की स्थापना कब हुई? तो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई, जैसा कि हमने आपको बताया। जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 कब लागू हुआ था? तो 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को 1949 में 370 लागू हो गया था वहाँ पर आर्टिकल। जम्मू कश्मीर में धारा 35 ए लागू हुई थी 14 मई उन्नीस सौ चौवन में, तो ये भी आपको याद रखना है। जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? तो जम्मू कश्मीर में जो स्पेशल राज्य वाला जो संविधान था वो 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को लागू हो गया था। वर्तमान में विशेष प्राप्त, विशेष दर्जा प्राप्त राज्यों की कुल संख्या कितनी है? तो वो अभी 10 है। ठीक है, जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का जो दर्जा था वो समाप्त कब कर दिया गया? तो 5 अगस्त 2019 को समाप्त कर दिया गया। अगर विधेयक पास कौन से दिन हो गया, जो राज्य है वो किस दिन को बन गया? तो 31 अक्टूबर को बना था, पर इसे खंडित कब कर दिया गया? तो इसे 5 अगस्त 2019 को विशेष राज्य का दर्जा इसका समाप्त हो गया था। जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश में आधिकारिक रूप से अस्तित्व में कब आ गए? तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो 31 अक्टूबर 2019 को आधिकारिक रूप से अस्तित्व में आ गए। अनुच्छेद 370 संबंधित किससे था? तो संविधान का जो भाग 21 होता है उससे अनुच्छेद 370 संबंधित था। पहले जम्मू कश्मीर विधानसभा का कार्यकाल कितना हुआ करता था? तो छः वर्ष हुआ करता था। ये क्वेश्चन कई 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 एग्जाम में आया हुआ है, तो आप कोई भी प्रैक्टिस सेट उठाएँगे आपको देखने को मिल जाएगा। आर्टिकल 370 में कुल कितने खंड हुआ करते थे, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो तीन खंड हुआ करते थे। ठीक है, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 का खंड नहीं हटाया गया, तो 370 का जो खंड एक है वो नहीं हटाया गया है, बाकी दो खंड जो हैं हटा दिए गए हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। ओके, तो अब ऐसे ही ये जो लद्दाख है, लद्दाख को भी केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिल गया इकतीस अक्टूबर को। अब एक क्वेश्चन और याद रखिए, जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उपराज्यपाल है, उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू, ओके। और इसी प्रकार जो लद्दाख के हैं उनका नाम है आर के माथुर। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
नानाजी देशमुख राष्ट्रीय पुरस्कार ग्राम सभा पुरस्कार 2020 की विजेता कौन सी मतलब कौन सा जिला है या कौन सा राज्य है? तो जिला राजौरी पंचायत धनगढ़ी जम्मू और कश्मीर। नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव सभा पुरस्कार 2020 के विजेता कौन है? तो जिला राजौरी की पंचायत धनगढ़ी धनगढ़ी जम्मू और कश्मीर। ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार 2020 की विजेता कौन सी पंचायत है? तो जिला बारामूला की पंचायत जलूरा में है, जो कि जम्मू कश्मीर के अंदर आता है। तो देख रहे हैं केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कश्मीर में इतने पुरस्कार मिल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि जम्मू कश्मीर जो है जिसका डेवलपमेंट रुका हुआ था वो अब होने लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल सुलभ सुलभ ग्राम पंचायत पुरस्कार 2020 की विजेता कौन सी पंचायत रही है? तो जिला राजौरी की पंचायत जमोला लोअर जम्मू और कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और भारत में अपनी तरह की पहली परियोजना 10 हाइड्रोजन ईंधन सेल आधारित इलेक्ट्रॉनिक बसें और हाइड्रोजन ईंधन सेल आधारित इलेक्ट्रॉनिक कारों को किन शहरों में चलाया जाएगा? तो लेह और दिल्ली में चलाया जाएगा। अब लद्दाख के दो जिले हैं, लेह और कारगिल, तो उसमें लेह में इलेक्ट्रॉनिक बसें और इलेक्ट्रॉनिक ईंधन सेल आधारित कारें चलाई जाएंगी। अब दिल्ली में, अब लद्दाख के बारे में तो हम डिस्कस कर चुके हैं, तो अब दिल्ली के बारे में जो भी पोर्शन है उसे डिस्कस करते हैं डिटेल में। दिल्ली की कैपिटल आप सभी को पता है न्यू दिल्ली है, ठीक है। इंडिया की कैपिटल, दिल्ली की कैपिटल दिल्ली होगी, जो आप सभी को पता है क्योंकि एक ये भी एक विशेष राज्य है, ओके। और इसके बाद इंडिया की कैपिटल भी न्यू दिल्ली है। अब दिल्ली के बारे में बात करें तो वर्तमान में जो सीएम है वो है अरविंद केजरीवाल जी, जो कि आम आदमी पार्टी के सदस्य हैं, ओके। यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो वो है अनिल बैजल जी, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर गवर्नर है दिल्ली सरकार के, ओके। उपराज्यपाल इन्हें हिंदी में कहेंगे। अब दिल्ली की एक बात है कि दिल्ली में राज्य भाषा जो है, मुख्य भाषा है वो कौन कौन सी? तो हिंदी, पंजाबी और उर्दू वहाँ की मुख्य भाषाएं हैं। वहाँ का जो न्यायालय न्यायालय है उसे तीस हज़ारी कोर्ट भी कहा जाता है, दिल्ली का उच्च न्यायालय जो है। जिला यहाँ पर इलेवन है। और अगर पूछ ली जाए यहाँ के पर्यटन स्थल कौन कौन से, तो वहाँ पे पर्यटन स्थल लाल किला है, जामा मस्जिद है, कुतुब मीनार है। कुतुब मीनार का जो फाइनल टच था या फाइनल मतलब पूर्ण निर्माण किसने कराया था, तो वो कराया था, आ, नाम नहीं ध्यान आ रहा है, एक बताते हैं जब अभी माइंड से स्लिप हो रहा है, ओके। नेक्स्ट, हाँ, और इसमें इंडिया गेट है, संसद भवन है, बिरला मंदिर, जंतर मंदिर, हुमायूं का मकबरा भी दिल्ली में मिलेगा, लोटस टेम्पल, चांदनी चौक इल्तुतमिश ने कराया था, ओके। जो कुतुब मीनार थी उसका जो पूर्णतः निर्माण था वो इल्तुतमिश ने कराया था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ की विधानमंडल कैसी है? तो वो है एक सदनात्मक। विधानसभा सदस्यों की सीटें यहाँ पर सेवेंटी हैं, लोकसभा सदस्यों की सीटें सात हैं, राज्यसभा सदस्यों की सीट अगर पूछ ली जाए तो तीन है। राजकीय पशु दिल्ली का लंगूर है, एप।
ओके, राजकीय पशु क्या है? एप है, लंगूर। राजकीय पक्षी धूसर तीतर है। ओके, और प्रमुख प्रशिक्षण संस्थान दिल्ली में अगर पूछ लिया तो नेशनल डिफेंस कॉलेज है, संगीत नाटक जो एकेडमी है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और प्रमुख शोध और अनुसंधान संस्थान दिल्ली के अंदर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, प्रकाशन और सूचना निदेशालय, नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी, ये सब दिल्ली में आपको देखने को मिलेंगे। कोलकाता के बाद भारत में मेट्रो कब कब और कहाँ चली थी? तो दिल्ली में ही चली थी। 25 दिसंबर 2002 में दिल्ली में पहली बार, मतलब कोलकाता में तो पहली बार चली थी मेट्रो, पर दूसरी बार अगर भारत में चली तो 25 दिसंबर 2002 को दिल्ली के अंदर चली। दिल्ली मेट्रो के लिए सर प्रथम सर्वे कब और किसने किया था? तो 1989 में राइट्स कंपनी ने इसका सर्वे किया था। अब हवाई अड्डा यहाँ पर कौन कौन से? तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, पालम हवाई अड्डा है, सफदरगंज हवाई अड्डा है। अब सफदरगंज हवाई अड्डा है, इससे क्वेश्चन हम आपको होमवर्क में देते हैं, इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तो इसको आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। विश्वविद्यालय यहाँ पर दिल्ली विश्वविद्यालय है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय है, जामिया इस्लामिया, जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय है, जामिया नगर में, नई दिल्ली इंदिरा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय ओपन जो विश्वविद्यालय जो इग्नू जिसे कहते हैं वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ओके, दिल्ली रायसीना हिल्स पर स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। इसका क्षेत्रफल अगर दिल्ली का पूछ लिया जाए तो चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, मतलब कि चौदह सौ तिरासी जो व्यक्ति हैं पर वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। ओके, और साक्षरता दर दिल्ली की है 86.2 परसेंट। और यहाँ पर अगर लिंगानुपात पूछा जाए तो आठ सौ अड़सठ महिलाएँ हैं, ग्यारह हज़ार तीन मतलब आठ सौ अड़सठ महिलाएँ हैं एक हज़ार प्रति पुरुष पर। ओके, तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा मंडल के वर्तमान अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो अनीता करवाल जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के विद्यालय शिक्षा और साक्षरता विभाग के नई सचिव कौन बनी है? तो वो बनी अनीता करवाल जी और इन्होंने जगह ली है अमित खरे जी की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस अप्रैल को अतनु चक्रवर्ती की सेवानिवृत्ति के बाद वित्त मंत्रालय के तहत आर्थिक मामलों के विभाग में नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो तरुण बजाज को नियुक्त किया गया है। इंजेती श्रीनिवास की सेवानिवृत्ति के बाद कॉरपोरेट मामलों का मंत्रालय में अगले सचिव कौन होंगे? तो वो होंगे राजेश शर्मा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय में नए सचिव के कौन बने हैं? तो वो बने हैं अरमाने गिरधर। संजीव रंजन की जगह इन्होंने स्थान लिया है। अब सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की बात हो रही है तो ये मंत्रालय है किसके पास? तो नितिन जयराम गडकरी के पास है और इनका निर्वाचन क्षेत्र है नागपुर, महाराष्ट्र।
ओके, और नितिन गडकरी के पास एक और है, एमएसएमई मिनिस्ट्री जो है वो नितिन गडकरी जी के पास है। ओके, जल परिवहन मंत्रालय में नए सचिव कौन बने? तो वो बने संजीव रंजन जी। तो जल शक्ति मिनिस्टर अगर पूछे जाएँ तो वो हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जी। उनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधेश्याम जुलानिया की जगह खेल एवं युवा मंत्रालय में नए सचिव कौन बने हैं? तो खेल एवं युवा मंत्रालय में जो नए सचिव बने हैं वो बने हैं Ravi Mittal ji. Okay, next question है, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के में नए सचिव कौन बने? तो इंदु शेखर चतुर्वेदी जी बने। अब नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव पूछ रहे हैं तो क्या कौन बताएँगे? तो राजकुमार सिंह जी हैं और ये स्वतंत्र प्रभार मंत्री हैं। इनके पास विद्युत मंत्रालय है और ऊर्जा मंत्रालय और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय भी है। ओके, अब इसमें क्या पूछा गया था अभी? हाँ, खेल एवं युवा मामलों के जो मिनिस्टर हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं कि कौन है। हमने आपको बहुत सारे बता दिए, तो आपको खेल एवं जो युवा मंत्रालय के मिनिस्टर हैं वो आपको बताने हैं कौन है और उनका निर्वाचन क्षेत्र भी बताना है कि उनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है। अब चलो ठीक है, नहीं बताते तो हम ही बता देते। किरेन रिजिजू जी हैं युवा मामले एवं खेल मंत्रालय और अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के ये मिनिस्टर हैं और ये भी स्वतंत्र प्रभार मंत्री हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइटल मतलब इसकी फुल फॉर्म होती है, वाइटल की फुल फॉर्म भी पूछी पूछी जा सकती है। Ventilator interventional technology accessible locally नामक उच्च दबाव वाला वेंटिलेटर विकसित करने वाला संस्थान कौन सा है? तो वो है नासा। अब नासा की फुल फॉर्म हो जाती है national aeronautics and space administration, Hindi में कहेंगे राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। मुख्यालय होता है वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका में। संस्थापक हैं ड्वाइट डेविड आइजनहावर और स्थापना हुई थी उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में और यूनाइटेड स्टेट्स में। अगर कोई भी पूछ लिया जाए कि जो नासा है उसके वीडियो गेम्स कौन कौन से हैं, तो मूनबेस, अल्फा नेटवर्किंग गेम्स जो हैं नासा प्रोवाइड करता है, जिससे जो ब्रेन गेम्स हैं ये और काफ़ी डेवलपमेंट रहता है स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है, नारा इसका जो है अगर इसकी टैगलाइन पूछी जाए तो वो है for the benefit of all, सबकी भलाई के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नया वेंटिलेटर जो आईआईटी मुंबई, एनआईटी श्रीनगर और Islamic university of science and technology Awantipora Pulwama के अभियांत्रिकी मतलब कि इंजीनियर्स जो छात्रों द्वारा विकसित किया गया उसका नाम क्या रखा गया है? तो रूहदार वेंटिलेटर। ओके, नेक्स्ट आप सामान्य ज्ञान के कुछ क्वेश्चन है उन्हें देख लेते हैं। एनटीपीसी लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो सात नवंबर 1975 को हुई, मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा मंडल की स्थापना कब हुई? तो तीन नवंबर उन्नीस सौ बासठ को हुई, मुख्यालय नई दिल्ली में है। National aeronautics and space administration की स्थापना कब हुई? तो उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई, मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है।
नीति आयोग राष्ट्रीय परिवर्तन परिवर्तनीय भारतीय संस्थान की स्थापना कब हुई थी? एक जनवरी 2015 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अब बात करेंगे डिटेल current news की। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इतनी सारी नॉलेज आपको एक बल्क में मिल रही है, तो ये आपके लिए हानिकारक तो नहीं है। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, और आप हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं, टिकटॉक हेलो ऐप पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, डेली मोशन वेबसाइट अगर आप यूज करते हैं तो वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर शेयर चैट पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ओके, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप तुरंत वहाँ पेज पर पहुँच सकते हैं और फॉलो कर सकते हैं। एंड खबरी ऐप अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो खबरी ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और तैयारी beginners की सर्च करके वहाँ फॉलो कीजिए और ऑडियो रिवीजन करते रहिएगा। वीडियो यहाँ देखिए, ऑडियो रिवीजन वहाँ कीजिए, वो आपकी तैयारी के लिए बहुत फ्रूटफुल रहेगा और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिट लाएगा। ओके, एंड आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, जो आपकी जो क्लास की पीडीएफ होती है जिससे नोट्स बनाते हैं आप, वो वहाँ से मिल जाया करेंगी। और आपकी कोई क्वेश्चन हो, कोई प्रश्न हो या फिर कोई क्वेरी हो जिसे आप फुलफिल कराना चाहते हो तो उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, उसे फुलफिल किया जाएगा। अब न्यूज़ को देख लेते हैं। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया, हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व विश्व बौद्धिक संपदा दिवस विषय अगर पूछे जाए क्या रही है थीम, तो innovate for a green future जो है विश्व बौद्धिक संपदा की थीम रही। तो क्वेश्चन आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से टू बनेंगे कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कौन तारीख को मनाया जाता है, कौन सी तारीख को मनाया जाता है, तो 26 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2020 के लिए थीम क्या रही है, तो innovate for a green future रही है। एक विशिष्ट दिन को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में विचार को अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे में महासभा बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा अनुमोदित किया गया था। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना अगर पूछी जाए तो 14 जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को ही मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है नेशनल थर्मल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने लेह और नई दिल्ली में 10 हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित इलेक्ट्रॉनिक बसें और 10 हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित इलेक्ट्रॉनिक कारों के वैश्विक अभिरुचि पत्र पर आमंत्रित किए हैं। परियोजना का उद्देश्य लेह और दिल्ली की पायलट परियोजनाओं के हिस्से में हाइड्रोजन के उत्पादन के लिए नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग और इसके भंडारण और वितरण की सुविधाएं विकसित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसायन और पेट्रोकेमिकल उद्योग पहली बार निर्यातक बने हैं। ओके, तो अब रसायन पेट्रो रसायन और पेट्रोकेमिकल उद्योग की बात हो रही है तो सबसे पहले तो यही बता दो कि जो रसायन और पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं वो कौन है, तो सदानंद गौड़ा जी हैं। ओके, सदानंद गौड़ा जी कौन है, रसायन और पेट्रोकेमिकल मिनिस्टर हैं, तो ये आपको याद रखना है।
रसायन एवं पेट्रोकेमिकल मिनिस्टर अगर पूछे जाएँ तो वो कौन है? देव सदानंद गौड़ा जी। ओके, कौन है? देव सदानंद गौड़ा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ इसका डिटेल तो पढ़ा ही नहीं। रसायन और पेट्रोकेमिकल उद्योग, केमिकल्स उद्योग पहली बार भारत का शीर्ष निर्यात क्षेत्र बन गया है। भारत में अप्रैल 2019 से जनवरी 2020 के दौरान रसायनों के निर्यात में पिछले वर्ष इसी अवधि की तुलना में 7.43% की वृद्धि देखी गई। इस अवधि के दौरान रसायनों का कुल निर्यात 2.68 लाख करोड़ रुपए तक पहुँच गया। यह कुल निर्यात का चौदह पॉइंट तीन पाँच परसेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल स्मरण दिवस, आपदा स्मरण दिवस मनाया गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मरण दिवस हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है। 26 अप्रैल 1986 को हुए परमाणु ऊर्जा संयंत्र चेरनोबिल विस्फोट की दुर्भाग्यपूर्ण घटना के स्मरण के लिए मनाया जाता है। दिन का उपयोग परमाणु ऊर्जा से जुड़े जोखिम के बारे में जागरूकता बढ़ने के लिए एक मंच के रूप में किया गया है। एपीआई एवं दवा मध्यवर्तियों पर निर्भरता कम करने के लिए सीएसआईआर आईआईसीटी पहल। भारतीय रसायन प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईसीटी हैदराबाद एपीआई एवं दवा मध्यवर्तियों के विकास एवं विनिर्माण के लिए हैदराबाद स्थित एक अन्य integrate pharmaceutical company L A X A I life sciences के साथ गठबंधन कर रही है, जो सक्रिय फार्मास्यूटिकल अवयव विकसित करने के लिए और कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए इस्तेमाल होने वाली दवाई के संश्लेषण के लिए दवा मध्यवर्ती बनाती है। यह गठबंधन मुख्य रूप से उमीफेनोवीर, रेमडेसिविर और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की एक मुख्य मध्यवर्ती पर फोकस करेगा। एपीआई और दवा मध्यवर्ती किसी भी दवा में प्राथमिक घटक होते हैं जो आवश्यक प्रभाव उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईटी एनआईटी के छात्रों द्वारा विकसित रूहदार ventilator. IIT Bombay, NIT Srinagar, Islamic University of Science and Technology, Awantipora, Pulwama, Jammu Kashmir के छात्रों के एक समूह ने स्थानीय स्तर पर सामग्री का उपयोग करके कम लागत वाले वेंटिलेटर का विकास किया। प्रोटोटाइप की लागत लगभग दस हजार रुपये है, जो बड़े पैमाने पर उत्पादित होने पर काफ़ी कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छब्बीस अप्रैल को बसवा जयंती मनाई गई। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भगवान बसवेश्वरा का सम्मान किया और बसवा जयंती के अवसर पर सिर्फ न भारत का पर, पर, बल्कि पूरी मानव जाति के कल्याण की कामना की। बसवा जयंती हर साल 26 अप्रैल को मनाई जाती है। इसे बारहवीं सदी के दार्शनिक और समाज सुधारक विश्वगुरु बसवेश्वरा के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। बसवन्ना एक कन्नड़ कवि, दार्शनिक, समाज सुधारक और राजनेता थे और कलचुरी वंश के राजा बिजल्ला फर्स्ट के शासन के दौरान भारत के कर्नाटक में रहते थे। नेक्स्ट न्यूज है, आरबीआई ने म्यूचुअल फंड को पचास हजार करोड़ की सहायता दी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने 27 अप्रैल 2020 को पचास हजार करोड़ रुपए के म्यूचुअल फंड के लिए तरलता समर्थन की घोषणा की। 27 अप्रैल से शुरू होने वाली विशेष तरलता सुविधा के तहत धनराशि को मंजूरी दी गई। म्यूचुअल फंड्स के लिए स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी के तहत म्यूचुअल फंड्स को दी जाने वाली सहायता बैंकों की पूंजी बाजार को जोखिम सीमा से मुक्त करेगी। ओके, अब आरबीआई की बात हो रही है तो आरबीआई की full form Reserve Bank of India, इसके मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास जी जो कि फोर्टी सेवेंथ नंबर के हैं एंड इसके deputy governor Michael D Patra चौथे नंबर का भी हाल ही में नियुक्त हुए हैं, तो इनके लिए ये इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। लीगो द्वारा दर्ज आसमान ब्लैक होल का पहला विलय। लेजर इंटरफेरोमीटर ग्रेवियन वेव लेबोरेटरी ने आसमान द्रव्यमान के दो ब्लैक होल के विलय का पता लगाया है। इस घटना को G W one nine zero four one two नाम दिया गया है। पहली बार गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने के पाँच साल बाद यह ज्ञात हुआ कि वास्तविक विलय पृथ्वी से 2.5 बिलियन वर्ष प्रकाश वर्ष दूर हुआ है। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? जल्दी से बताइएगा, मत बताइए, चलो हम बताते हैं दूरी का। ओके, तो ये था हमारा आज का current affair static GK GS के साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और आप हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं, टिकटॉक हेलो ऐप पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, Khabri, ShareChat, Twitter and Daily Motion website अगर आप यूज करते हैं तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। एंड आपकी कोई कमेंट या क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिलेगा और संभवतः आपकी जो भी क्वेरी होंगी उन्हें भी पूरा कर दिया जाएगा। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए जिससे आपको जो भी पीडीएफ होती है वो प्राप्त हो जाए। और घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने अपने परिवारजनों का, अपना, अपने सपनों का अच्छे से ख्याल रखिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा, सपने देखते रहिएगा, सपने देखेंगे तभी आगे बढ़ने की इच्छा होगी, तो फिर आगे बढ़ते रहिएगा और निरंतर पॉजिटिव सोचिए, कभी भी निगेटिव मत सोचिएगा, हमेशा मन में जुनून रखिए। अगर आपको कुछ सीखना है तो आपको जुनून लाना पड़ेगा उसे सीखने का, अगर आप में जुनून नहीं है तो आप कुछ भी नहीं सीख सकते, इसलिए जुनून को जागे जागता रखिएगा और हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, ऐसा सोचिएगा और आपको आपका मुकाम मिल जाएगा। ओके, काम भी करते रहिएगा, केवल सोचने से कुछ नहीं होगा, काम भी करते रहिएगा। ओके, और सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, शेयर भी कर देना। Thank you for watching.